Factorise 16x cube plus 24x square plus 9x। अब इस एक्सप्रेशन को हमें यहाँ पे Factorise करना है। तो सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप वीडियो को पॉज कर दीजिए और इसे खुद से एक बार Factorise करने का कोशिश कीजिए। तो आपने थोड़ा तो दिमाग लगाया ही होगा। चलिए हम इसे अब मिल के सॉल्व करते हैं। तो पहला स्टेप तो हमारा वही है कि हम देखेंगे कि क्या इस एक्सप्रेशन में ऐसा कुछ कॉमन है, कुछ Common factor है तीनों टर्म में जो कि हम बाहर कर सकते हैं। तो यहाँ 16 है, 24 है, 9 है, 2 के तीनों मल्टीपल्स नहीं है, 3 के भी नहीं है, नहीं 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 नहीं, इन कोफिशिएंट्स को तो मैं कुछ कॉमन नहीं दिख रहा मुझे। हाँ, लेकिन x ज़रूर है तीनों में, तो मैं x को तो बाहर कर ही सकता हूँ। एक x को तो अपन बाहर निकाल सकते हैं। तो अब अंदर हमारे पास क्या बच जाएगा, 16 टाइम्स एक्स स्क्वायर, एक x बाहर आ गया, प्लस 24x प्लस ऑफ 9, ये हमारे पास यहाँ पे आ गया। अब इसको चलिए आगे Factorise करते हैं। अब इस वाले एक्सप्रेशन की मैं यहाँ पे अगर बात करूँ, इस वाले एक्सप्रेशन की, तो इसमें मुझे 16x स्क्वायर दिख रहा है, 9 दिख रहा है, और कहीं ना कहीं ये दोनों परफेक्ट स्क्वायर्स हैं अलग-अलग। तो क्या ये पूरा एक्सप्रेशन एक परफेक्ट स्क्वायर है? तो चलिए हम देखते हैं कि हमने जो पैटर्न पढ़ा था, a square plus two a b plus b square, अगर ऐसा कोई एक्सप्रेशन का इस पैटर्न में हो तो वो ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में होता है। तो चलिए देखते हैं कि क्या ये पैटर्न और यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन है क्या दोनों सेम फॉर्म में है। इसकी बात करूँ मैं यहाँ पे तो 4 होता है, 4 का स्क्वायर 16 हो जाएगा, x का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, तो 4x का होल स्क्वायर 16x स्क्वायर हो जाएगा। 9 की बात करूँ तो 3 का होल स्क्वायर मुझे 9 दे देगा। अब अगर मैं इस मिडिल टर्म की बात करूँ तो अगर ये 2 टाइम्स ए टाइम्स बी हुआ तो ये पूरा एक्सप्रेशन ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो चलिए चेक करते हैं। 2 टाइम्स ए है यहाँ पे 4x के बराबर, बी है यहाँ पे 3 के बराबर, तो ये हो जाएगा 2 टाइम्स 4 यानी कि 8, 8 टाइम्स 3 यानी कि 24, और ये x तो है ही 24x के बराबर, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है, यानी क्या कि ये एकदम इसी फॉर्म में है। तो इसको हम लिख सकते हैं a प्लस बी का होल स्क्वायर, a है 4x, b है 3, यानी कि 4x प्लस 3 का होल स्क्वायर, और ये x तो यहाँ पे है ही, x तो जो कहते हो है ही। लेकिन एक क्वेश्चन आपके मन में ये आ सकता है कि भाई ऐसा क्यों, यहाँ पे जो हमने ये जो यहाँ पे किया 3 का होल स्क्वायर हमने बोल दिया 9, लेकिन अगर मैं 3 की जगह यहाँ पे नेगेटिव 3 ले लूँ, उसका भी होल स्क्वायर तो 9 ही होता है, और 4x की जगह में मान लीजिए यहाँ पे नेगेटिव 4x ले लूँ तो उसका भी होल स्क्वायर तो 16x स्क्वायर ही होगा, क्योंकि नेगेटिव का स्क्वायर तो पॉजिटिव 1 ही होता है, तो वो रहे या ना रहे कुछ फ़र्क तो पड़ेगा नहीं। तो हाँ, मैं भी वही बात बोल रहा हूँ कि वो रहे या ना रहे कुछ फ़र्क पड़ेगा ही नहीं। अब आप नेगेटिव 4x ले लें या 4x ले लें, उसका स्क्वायर हमेशा 16x स्क्वायर ही होगा।
उसी तरह आप नेगेटिव थ्री ले या फिर पॉजिटिव ले लें, उसका स्क्वायर चूंकि हमेशा पॉजिटिव ही होगा तो इस नेगेटिव को यहाँ पे रहने का कुछ मतलब है भी नहीं। और वैसे भी अगर आप इस केस की बात करते हैं, अगर आप नेगेटिव फोर एक्स और नेगेटिव थ्री भी लेते हैं, तब हमारे पास क्या हो गया, टू टाइम्स ए हो गया मेरा नेगेटिव फोर एक्स और बी हो गया मेरे पास नेगेटिव थ्री। लेकिन अगर हम इसको मल्टीप्लाई करें तो टू टाइम्स फोर होता है eight, eight times three twenty four, x यहाँ पे है और नेगेटिव टाइम्स नेगेटिव पॉजिटिव, तो अभी भी ये ट्वेंटी फोर एक्स के ही बराबर है। यानी कि इस केस में ए मेरा नेगेटिव फोर एक्स हो जाएगा, बी मेरा नेगेटिव थ्री हो जाएगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ इक्वल टू, ये एक्स तो यहाँ पे है ही जो का त्यों, अंदर में यहाँ पे, अंदर में यहाँ पे आ जाएगा negative four x plus of negative three, इसका होल स्क्वायर। लेकिन क्या ये एक्सप्रेशन और ये एक्सप्रेशन अलग-अलग है? तो मुझे तो नहीं लगता, मुझे तो दोनों बराबर दिख रहे हैं। क्यों? क्योंकि इसको देखिए, x को तो हम यहाँ पे ऐसे ही लिख लेते हैं, अंदर है यहाँ पे negative four x plus of minus three यानी कि माइनस थ्री, इसका होल स्क्वायर। अब अगर मैं सिर्फ इसकी बात करूँ तो यहाँ से मैं नेगेटिव वन कॉमन ले सकता हूँ, तो negative one times four x plus three इस पूरे का यहाँ पे है होल स्क्वायर। तो अगर मैं इसका स्क्वायर करूँ तो ये हो जाएगा नेगेटिव वन का स्क्वायर, नेगेटिव वन का square times four x plus three का स्क्वायर। तो नेगेटिव वन का स्क्वायर क्या होता है? पॉजिटिव वन ही होता है। तो ये तो यहाँ पे रहे या ना रहे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो फाइनली हमारे पास ये सिर्फ फोर एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर ही बचा और एक्स तो है ही यहाँ पे। तब आप दोनों को नेगेटिव ले लें या दोनों को पॉजिटिव ले लें, हमारा रिजल्ट तो सेम ही आ रहा है। तो इसीलिए हम जब भी इसको सॉल्व करते हैं नेगेटिव को उतना हम ज़्यादा वैल्यू नहीं देते, क्योंकि हमें पता है कि अगर हम दोनों नेगेटिव ले भी लेते हैं तो हमारा रिजल्ट तो सेम ही आ रहा है। तो इसलिए हम डायरेक्टली सिंपल सा सोच के फोर एक्स और थ्री करके इसको फोर एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर बना देते हैं। और फाइनली जो हमें करना था, इस एक्सप्रेशन को Factorise करना था, तो वो तो हमने यहाँ पे कर दिया।